2.33 क्या कह रहा है? कह रहा है कि parallel plate capacitor is to be designed with a voltage rating of 1 kilo volt. यानी उसका जो वोल्टेज रेटिंग है, वोल्टेज रेटिंग का मतलब जितना वोल्टेज वो झेल सकता है, वो 1000 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस उसमें अगर अप्लाई कर दोगे वो बियर कर ले जाएगा, है ना। Voltage rating using the material dielectric constant K, और जो मटेरियल उसके अंदर भरा हुआ है उसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है, वो 3 है, 3 है। एंड डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, जो डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है उसकी, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड वो बियर कर सकता है वो है ten power seven volt per metre, ten power seven volt per metre, इतना वो बियर कर सकता है, ठीक है। Dielectric strength is the maximum electric field of material can be tolerate without breakdown. Breakdown का मतलब ये हुआ जाकर के कि जो वो अलग-अलग मॉलिक्यूल हो रहे हैं ना, थोड़ा सा अपनी जगह शिफ्ट हो रहे हैं, वो अपने जो है न्यूक्लियस को छोड़ के बाहर चले जाए तो उसको कहेंगे वो ब्रेकडाउन हो गया, ठीक है। Without starting the conducting electricity, वो तो अलग की बात है। लिखा for safety we would like to field never be exceed से 10% ऑफ डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। देखिए इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड झेलने की ताकत तो कितनी है, टेन टू पावर सेवन। अब हम कहते हैं कि भाई मैं 70 किलो उठा सकता हूं तो 70 लाद दो मेरे ऊपर, भाई 70 किलो यानी ten power seven volt per metre electric field वो बियर कर सकता है, तो क्या टेन टेन पावर सेवन ही उसको लाद दोगे? तो उन्होंने कहा देखिए ऐसा है, हम करेंगे ये कि हम इसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएंगे वो इसका 10% से ज़्यादा नहीं लगाएंगे, 10% लगाएंगे। यानी इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाइड जो हम करेंगे, electric field applied, applied E dash मान लिया है, तो क्या होगा 10% ऑफ ई, इतना अप्लाई करेंगे हम। भाई अगर पूरा का पूरा अप्लाई कर दोगे तो वो तो एक, एक, एक स्टैंडर्ड वैल्यू है ना, वो आइडियल कंडीशन उसकी है। तो 10% मतलब ten upon hundred into ten power seven बोले तो ten power six volt per metre. तो इतना इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करेंगे उसमें, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, ये बता दिया दिया है इन्होंने। तो what minimum area of the plate is required, तो हमको एक प्लेट बनानी है कैपेसिटर की, उसका एरिया कितना होना चाहिए, जबकि उसकी Capacitance 50 पिकोफैराड है। सी कितना है, 50 पिकोफैराड। तो आप सी का फार्मूला क्या होता है, K epsilon naught A upon D, यही होता है ना। तो अब आपको क्या निकालना है, ए निकालना है, के मालूम है, एप्सिलॉन not मालूम है, डी कहाँ से लेके आए, तो डी कहाँ से खोजेंगे, वी और ई से कुछ रिलेशन होता है। तो आप जानते हैं अगर कैपेसिटर ये होता है मान लिया, और इसके बीच प्लेट की जो डिस्टेंस डी है और इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, पोटेंशियल we है, ई बोले तो ई डैश, मतलब वो इलेक्ट्रिक फील्ड हम ले रहे हैं जो हम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में क्या रिलेशन होता है, E is equal to V upon D. तो डी की वैल्यू क्या लिखेंगे? वी अपान ई, ये तो लिखेंगे ना, सही मैं लिख रहा हूँ। So C is equal to क्या हो जाएगा? सी इज इक्वल टू आएगा K epsilon naught A upon V upon E. अब यहाँ से ए निकाल लो उठा करके, ठीक है। देखो यहाँ लिख रहा हूँ मैं, तो जब इसको इधर ले आओगे C V upon E K epsilon naught is equal to E, यहाँ वैल्यू उठा कर रख दोगे सब। सी मालूम है, सी मालूम है 50 पिको फेरेट, इसको लिखेंगे 50 into ten power minus twelve farad. V आपको मालूम है 1000 वोल्ट। ई कौन सा लिखेंगे आप? ई हम जो अप्लाई कर रहे हैं, यानी ई यहाँ पर क्या लिखा जाएगा? ई डैश। यहाँ पर ई क्या लिखा जाएगा? ई डैश। तो यहाँ पर वैल्यू रख के आंसर निकालिए, जो भी वैल्यू आ रही होगी वो अपने आप वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ए इज इक्वल टू जो भी वैल्यू आए, जरा निकाल के दिखाओ कितनी वैल्यू आ रही है। क्या वैल्यू आई है? <clears throat> 1.88 into ten power minus three metre, यानी इसको वन मीटर स्क्वायर, यानी मीटर मीटर स्क्वायर आएगा ना, 1.9 इंटू, अच्छा अच्छा one point nine two minus three लिख सकते हैं मीटर स्क्वायर। इसको हम चाहें तो 19 into ten power minus four metre square लिख सकते हैं, तो इसको 19 सेंटीमीटर स्क्वायर लिख सकते हैं। छोटी वैल्यू है इसलिए हम मीटर स्क्वायर में नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब किसी को point zero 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 दो रुपया लाओ तो पैसा ना बता दो कि 20 पैसा देना है, 10 पैसा देना है, रुपये बता रहे हो, पॉइंट में बता रहे हो, तो चूंकि पॉइंट में बहुत बड़ी वैल्यू है, बहुत छोटी वैल्यू है, इसलिए हमने उसको सेंटीमीटर स्क्वायर में लिख दिया, 19 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब आप कहेंगे 1.88 ही लिख दें, देखो 1.88 एग्जैक्ट आंसर आ रहा है, डेसिमल खत्म हो गया वहां से, नहीं खत्म हुआ ना। जब नहीं खत्म होगा तो फिर राउंड अप करना पड़ेगा आपको। अब ये डिपेंड करता है कि एक डेसिमल तक करोगे या दो डेसिमल तक करोगे, ये आपकी जिम्मेदारी, ठीक है।